Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे डिज़ाइनर pleated blouse और इसे हम बनाने वाले हैं थर्टी फोर साइज़ का। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग लेनी है हमको अस्सी सेंटीमीटर और मेन फैब्रिक हमने वन मीटर लिया है। इसकी कटिंग पहले हमें पेपर पर करनी है, तो चलिए हम पेपर पर करते हैं। और यहाँ पर फैब्रिक मैंने बहुत सॉफ्ट फैब्रिक लिया है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें शोल्डर ले लेना है 5.5 इंच, इसे हम डीप नेक के अकॉर्डिंग बनाएंगे। आर्मोल लेंगे हम सिक्स इंच। यहाँ पर चेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा, थर्टी फोर का फोर्थ पार्ट होगा एट पॉइंट फाइव इंच और टू इंच लेना है हमको मार्जिन के लिए। टोटल लेंथ हमें फोर्टीन इंच रखनी है, वन इंच इसमें प्लस करेंगे मार्जिन का, फिफ्टीन इंच लेना है। यहाँ से वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, वेस्ट ट्वेंटी एट, उसका फोर्थ पार्ट लेंगे सेवन इंच, टू इंच टक्स के लिए और टू इंच मार्जिन के लिए लेना है। साइड से लाइन को ड्रॉ करना है। वन इंच से आर्म होल के साइड पे गोलाई देनी है। अभी यहाँ पर हमें नेक की विड्थ टू पॉइंट फाइव इंच रखेंगे। नेक की लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसे ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। यहाँ से इस तरह से लाइन को ड्रॉ करना है और इसकी विड्थ हमने नीचे के साइड से थ्री इंच ली है और इस तरीके से वन इंच पर शेप देना है। अब टक्स पॉइंट लेंगे हम टेन इंच पर, यहाँ से लेंगे थ्री पॉइंट फाइव इंच और यहाँ से टू पॉइंट फाइव इंच। डार्ट हमको टू इंच की लेनी है। लाइन को ड्रॉ करेंगे, यहाँ से वन इंच स्ट्रेट रखेंगे और इस तरीके से शेप देंगे। अब इन दोनों लाइन को हमें मेज़र कर लेना है। फाइव पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंच आ रही है तो दूसरी लाइन भी फाइव पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंच आनी चाहिए। यहाँ से लाइन ड्रॉ करेंगे, पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंच इधर पे ड्रॉ करेंगे। अभी यहाँ पर हमें प्रिंसेस कट का शेप देना है। अभी हम इसे प्रिंसेस कट विद बेल्ट पर बनाएंगे। तो यहाँ पर हमें मार्किंग करनी है थर्टीन इंच पर। नीचे की साइड हमारा टू इंच बचता है तो टू टू इंच पे इस तरह से मार्क कर देना है। जो हमने दोनों लाइन को बराबर किया था वहाँ से आपको लेना है, नीचे वाली लाइन का यूज़ नहीं है, ठीक है। यहाँ पर शेप देने के लिए हमें वन इंच या हाफ इंच आप ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर हाफ इंच लिया है और इस तरीके से शेप दे देना है। शेप देने के बाद हम इसको कट करेंगे। साइड से कट कर देना है। बेल्ट भी कट करेंगे।
यहाँ पर स्टेपलर कर लेना है हमको बेल्ट पर और लाइनिंग फैब्रिक पर हम इसे रखेंगे और मार्क करेंगे। तो देखिए बेल्ट में हमने हाफ इंच का मार्जिन लिया और फ्रंट वाला जो पार्ट है प्रिंसेस कट वहाँ पे भी मार्जिन लिया और नीचे के साइड भी मार्जिन लिया है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको मार्जिन ले लेना है क्योंकि मार्जिन हमने बेल्ट और प्रिंसेस कट वाले पार्ट में नीचे के साइड से भी लिया है, वो इसलिए क्योंकि वो हमारा स्टिच में जाएगा। ठीक है, तो अब हम बैक पार्ट की मार्किंग कर रहे हैं। तो शोल्डर लेंगे 5.5 इंच, आर्मोल लेना है 6 इंच, साइड से आई हुक की पट्टी के लिए आपको ले लेना है। यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा, 34 का फोर्थ पार्ट 8.5 इंच और 2 इंच मार्जिन के लिए। टोटल लेंथ हम 15 इंच रखेंगे, 14 इंच रखना है और 1 इंच मार्जिन के लिए ऐड कर दिया तो 15 इंच लिया है। वेस्ट की मार्किंग करेंगे 7 इंच पर और 1 इंच टक्स के लिए और 2 इंच मार्जिन के लिए। टोटल हमने 3 इंच पे मार्क कर दिया है और इस तरीके से लाइन को ड्रॉ करते हुए गोलाई देनी है आर्म होल के साइड पर। ठीक है, तो कट कर लिया है उसको। अब यहाँ पर हमें 23 इंच इसकी लेंथ ले लेनी है। ठीक है, और साइड से हमें 2 से 3 इंच एक्स्ट्रा ले लेना है और इसको कट करना है। तो नीचे से हमने इसको एक्स्ट्रा क्यों लिया, क्योंकि इसमें हम प्लेट्स डालेंगे इसलिए। और जो हमारी बेल्ट है वो हमारी अलग से जॉइंट होगी। तो सभी पार्ट्स हमने कट कर लिए हैं। अब यहाँ से हम बैक पार्ट को कट कर लेंगे। फ्रंट वाला पार्ट हमने कट कर लिया है। यहाँ से बैक वाला पार्ट और बेल्ट कट करना है। अब यहाँ से बेल्ट कट करेंगे और जितना फैब्रिक बचा है उसमें हमारी स्लीव्स कट हो जाएगी। तो 1 मीटर फैब्रिक में हमने ये blouse बनाया है और अब इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो सबसे पहले हमें फ्रंट पार्ट को ही स्टिच करना है। तो नेक पर हमने इस तरह से पेपर पेस्टिंग को कट कर लिया, साइड से वन वन इंच एक्स्ट्रा लेकर। और अब मेन फैब्रिक को हमें राइट साइड पर रखना है, उसके ऊपर हम लाइनिंग फैब्रिक रखेंगे और नेक को स्टिच कर देंगे। तो देखिए नेक को स्टिच कर दिया, नेक का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है और कॉर्नर जो है वहाँ पे कट लगाना है। ये देखिए इस तरह से कट लगाएंगे। एक स्टिच हम लाइनिंग फैब्रिक के ऊपर से करेंगे। स्टिच करने के बाद हमने इसे पलट दिया है तो कुछ इस तरह से दिख रहा है। अब जो हमारा लाइनिंग फैब्रिक है उसमें हमें प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच करना है। ये देखिए इस तरह से तो हमने उसे स्टिच कर लिया है। अब ये हमारा सेंटर है, सेंटर पर हम एक मार्क करेंगे और यहाँ पर हमें प्लेट्स डालनी होंगी इस पर।
यहाँ पर हम इस तरीके से प्लेट्स डालेंगे और इस पर आयरन करते जाएंगे तो ये अच्छे से वहीं पर सेट होते जाएगी। अब ये हमारे पैड है, पैड को हम नीचे रखेंगे, blouse में नहीं लगाना है, सिर्फ उसकी फिटिंग के लिए हम यहाँ पर पैड रख रहे हैं। अगर आप लगाना चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं। ठीक है, इस तरह से हमने दोनों साइड की प्लेट्स को लगा लिया है। एक तो सेंटर से स्टिच कर लिया और दोनों साइड से भी स्टिच कर लिया है। अब इसको इस तरह से एडजस्ट सेट करके हम इस पर साइड से स्टिच करेंगे, तो वो हम देखेंगे कि कैसे स्टिच करना है। ये देखिए, यहाँ से स्टिच कर लेना है। ये देखिए, इस पर इस तरह से स्टिच लगानी है। साइड का जितना भी एक्स्ट्रा होगा उसको हम कट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से तो हमने इसको स्टिच कर दिया है। अभी हम नीचे के साइड बेल्ट लगाएंगे, तो बेल्ट जो है उसमें हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया था, वहाँ पे इस तरीके से कट लगाना है और इसको फोल्ड कर देना है। अब हम नीचे के साइड से इसको स्टिच करेंगे। साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा कट करना है। एक स्टिच लाइनिंग फैब्रिक के ऊपर से कर लेनी है। अब इस पर हमने आयरन करनी है। आयरन करने के बाद हमने देखिए यहाँ पर ऊपर के साइड से भी जितना एक्स्ट्रा है लाइनिंग, लाइनिंग से मेन फैब्रिक जितना एक्स्ट्रा है उसको हमने फोल्ड करते हुए प्रेस कर लिया, ताकि जब हम इसको स्टिच करेंगे तो ऑटोमेटिक फिनिशिंग आ जाएगी इसमें। तो अभी हमें यहाँ पर इस तरह से इस बेल्ट को अटैच कर देना है।
सेम इसी तरीके से दूसरे साइड से भी स्टिच करेंगे। अब यहाँ पर बेल्ट को इस तरीके से अटैच करना है। तो बेल्ट हमारा लगकर कंप्लीट हो गया है। यहाँ पर हमें हाईलाइट करने के लिए लेस लगा रहे हैं। तो यहाँ पर हमने मैरून और गोल्डन कलर की लेस यूज़ की है। तो यहाँ पर हमने बेल्ट को अटैच कर दिया है। अब बैक पार्ट को स्टिच करना है। तो नेक की वेट 2.5 इंच लेंगे। नेक की लेंथ 10.5 इंच लेनी है। जैसा हमने फ्रंट पार्ट में शेप दिया वैसे ही हम बैक में भी देंगे। नेक को कट करना है और स्टिच करना है। मेन फैब्रिक को राइट साइड पर रखेंगे, उसके ऊपर लाइनिंग फैब्रिक रखना है और नेक को स्टिच करना है। ये देखिए, इस पर आयरन करेंगे और अच्छे से सेट करेंगे। इसके बाद स्लीव्स कट करनी है, बैक आर्मोल को मेज़र करना है तो वो 9.5 इंच आ रहा है। स्लीव्स की लेंथ 3.5 इंच रख रहे हैं, 1 इंच प्लस करना है तो 4.5 इंच लेना है। 2.5 इंच पर स्लीव्स को डाउन करेंगे तो स्लीव्स हमारे यहाँ पर कट हो गई है। और बैक पार्ट में हमें आई हुक की पट्टी लगा लेनी है, नॉर्मली जैसे हम लगाते हैं वैसे ही लगानी है। टू पार्ट्स में फ्रंट के लिए शेप दे दिया है, इसको हमें स्टिच कर लेना है। ये देखिए इस तरह से स्टिच किया। अब हमें शोल्डर को स्टिच करना है, स्लीव्स को स्टिच करेंगे।
सेम इसी तरीके से दूसरी स्लीव्स को भी स्टिच करना है। सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट और वेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्क करना है। अब यहाँ पर फिटिंग लगानी है तो जो हमारी हैंड की गोलाई है वो ले लेनी है। तो थर्टीन इंचेस का हाफ लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच। तीनों मार्किंग को मिलाते हुए फिटिंग लगानी है। साइड में हम इस पर इंटरलॉक करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारे blouse का फाइनल लुक है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.